तक अब हम करेंगे नमबर एन मैट्स पार्ट वन आपको मैट्स किये वाली पॉपन करनी है पार्ट वन ओके पार्ट वन ही उपन करना आप पेज नमबर 46 आप रीट करो टॉपिक क्या है ह-e-a-v-y heavy, क्या लिखावाई ये, heavy इसको 10 टाइम आपको read करना है heavy and light spelling बोलके, h-e-a-v-y heavy and light अगर आपको ये word पढ़ना आएगा, read करना आएगा तो ही आप ये activity कर सकते हैं otherwise आपको पढ़ना नहीं आएगा और इनके मतलब नहीं पता होंगे तो आप ये activity नहीं कर सकते हैं तो आपको 10 times heavy और light की spelling learn करनी है, प्रस आपको इनका मतलब समझना है कि क्या होता है heavy means होता है भारी, light means होता है halka, ठीके, heavy का मतलब क्या होता है भारी, और light means halka, तो आपको ये spelling learn करनी है और read करनी है, उसके बाद आपको means क्या होता है, halka तो हमको क्या करना है, ये जो दो pictures दे रखी है, उनमें compare करना जो halka है, उसको circle करना है light है, उसको circle करना है, जो यह लिखावा है उससे related picture को हम circle करेंगे ठीके, तो हमारे पास लिखावा है light light means halka, तो हम compare करेंगे ये coconut और ये strawberry है तो coconut और strawberry में क्या halka होता है और क्या भारी होता है, heavy और light, तो मुझे लगता है कि strawberry light होती है, तो हम strawberry को circle कर देंगे, क्योंकि हमारे पास यह light लिखावा है next box में हम देखेंगे heavy, यहाँ पे heavy लिखावा है तो हमको यह compare करना है कि heavy कौन सा है, तो हमारे पास क्या है एक leaf है, और एक branch है तो leaf तो light होती है और यह branch है, यह कितनी heavy है कितनी भारी है ना, तो हम इस heavy वाले को इस तरह से circle करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे heavy word दिया हुआ है next हम देखेंगे क्या लिखावा है heavy, heavy तो heavy है, तो हम फिर से heavy को circle करना है तो हम देखेंगे lock और key आपके पास भी घर में lock और key है ना तो आप इसको हाथ में लेके भी compare करके देख सकते हैं कि key heavy है या lock heavy है कौन सा भारी है और कौन सा हलका है तो इस तरह से अगर आप compare करके देखेंगे तो हम heavy को circle करेंगे तो यह हमारे पास heavy है इसको हमने इस तरह से circle कर दिया इस तरह से आपको यह पूरी sheet complete करनी है heavy और light का concept समझके ओके